हाई अब्रिवान वेलकम बैक तो माई चैनल दिस प्रिया आई होप अल्या गुदेन फाइन सो आज की वीडियो में हम डिसकस कर रहे हैं बीएट सेकंड यर से रिलेटीड एक वीडियो के बारे में इसमें हम डिसकस करेंगे उनकी बुक्स के बारे में कि जो अभी बीएट से कौन कौन से बुक्स आपको लेनी चाहिए ठी में तो इस बार सेवन सब्जेक्ट से आपके ऑफोग मौद में होगा तो बुक्स आपको focus बुक्स आपके खले से तो देखे बुक्स है आपके gender school and society की assessment for learning की language across the curriculum उसके बाद है creating and inclusive school ठीक है guidance and counseling, knowledge and curriculum and understanding the discipline and subjects देखे सारे colleges की बुक्स जो है वो mostly same होती है बाकी जो same नहीं होता है वो होता है आपको optional subject जो आपके college ने आपको दिया है जैसे की मेरे पास था gender school and society का ठीक है और दूसरा था मेरे पास understanding discipline and subjects करके और guidance and counseling देखे जो optional subjects हैं वो आपके college के according देखेगा mostly वैसे यही सारे होते हैं तो यह सारी books हैं आपकी B.A. 2nd year से related देखे इस पे लिखा भी हुआ है CRSU की university के लिए भी यही चलती है MDU, CBLU, IGU, G, JU ठीक है तो आप किसी भी university से हैं तो books जो हैं वो सबके लिए mostly same होती हैं क्योंकि syllabus आपका same है आप किसी भी book से पढ़ें बस syllabus उसमें होना चाहिए ठीक हैं तो यह हैं आपकी books B.A. 2nd year की लक्षमी की books है एक guide की तरह होती है ताकि जो आपका theoretical exam हो तो आपके जो questions आते हैं वो इसमें से आज आते हैं तो आपको इस बार theoretical based paper देना है तो यह books आप लेनीजेगा जिन्हों नहीं ली है और जिन्हें अभी तक पता नहीं था कि हमें कौन-कौन जी books लेनी चाहिए I hope आपको इस वीडियो से उसका idea लग गया होगा तो यही था आज की वीडियो में तो I hope आपको वीडियो से अच्छी लग रही हैं मेरी जो मैं बना रही हूँ तो प्लीज चैनल को subscribe कर दीजेगा तक कि जो भी informative वीडियो में बना रही हूँ उसका notification आपको मिलता रहे and thank you have a good day और जिसके exams चल रहे हैं उनको best of luck